Hello students, welcome you all to Physics Links channel. तो आज हम लोग units and measurement का लेक्चर नंबर थर्ड पढ़ने वाले हैं, जिसमें कि significant Figures और Rounding ऑफ नंबर्स के बारे में पढ़ेंगे। ये टॉपिक फिजिक्स के अंदर तो है ही, केमिस्ट्री में भी है, यानी कि एक जगह पर कमांड करेंगे तो दो सब्जेक्ट पर हमारा निशाना लगेगा और दोनों सब्जेक्ट ठीक होगा। तो बच्चों, जो भी लेक्चर्स आप लोग के लिए लाता हूँ, इस पर बेस्ड जो DPP है, डेली प्रैक्टिस पेपर्स, वो जो मैं आप लोग को ला रहा हूँ उसको आप Physics Linx के वेबसाइट पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, W W W dot Physics Linx dot com पर जाकर, और उसका वीडियो सॉल्यूशन जब लाता हूँ तो उसको आप प्रैक्टिस करिए और फिर वीडियो सॉल्यूशन से वेरीफाई करिए कि हाँ, क्योंकि एक तो लेक्चर्स के अंदर जितना न्यूमेरिकल्स करवाता हूँ या जो भी कॉन्सेप्ट्स, उस पर और भी बेसिक्स लेकर के अच्छे लेवल तक का न्यूमेरिकल्स DPP के अंदर भी रहता है। तो चलिए हम लोग देखते हैं पहला टॉपिक क्या है, एक्यूरेसी एंड प्रिसिशन। ये दोनों टॉपिक ऐसा है कि दोनों में बहुत बारीकी सा अंतर है। तो पहले हम लोग एग्जाम्पल से समझ लेते हैं, फिर देखते हैं कि ये ना इंग्लिश में क्या लिखा हुआ, क्या कह रहा है, <laughs> देखते हैं। लेट एग्जैक्ट वैल्यू कोई भी एक मेजर्ड क्वांटिटी है, उसका हमने नापा तो आया 5.23 केजी। अब दो इंस्ट्रूमेंट्स इसी को हम मेजर करते हैं। लेट जो पहला इंस्ट्रूमेंट है वो मेजर करके लाता है, मान लीजिए कि, अ, 5.21 केजी ये मेजर करके लाया। सेकंड इंस्ट्रूमेंट जो है वो मेजर करता है, लेट इट बी 5.1675, कुछ भी ले लीजिए ऐसा केजी। ये दो इंस्ट्रूमेंट मेजर किया तो हम ये दोनों मेजर्ड से देखते हैं कि क्या है, क्या ये दोनों एग्जैक्ट मेजर किया जितना था? नहीं, क्योंकि एग्जैक्ट तो 5.23 है, ये 5.21 मेजर किया, वो 5.16, तो भाई ये भी गलत है, ये भी गलत है, तो दोनों तो गलत ही है। लेकिन which is more accurate, accurate का मतलब होता है कि एग्जैक्ट आंसर के नजदीक कौन है, तो ये तो 5.16, 5.21, यानी कि ये नजदीक है, तो हमको ये समझ में आ गया कि दिस इज क्या बोल देंगे, मोर एक्यूरेट है। ये क्या है, ये वाला मोर एक्यूरेट है। वो क्या है, तो वो है, वो तो अलग ही है ना, बहुत दूर है। लेकिन ये देख रहे हो कितना डेसिमल प्लेसेस तक ये वाला इंस्ट्रूमेंट मेजर करता है, 2 डेसिमल प्लेसेस तक, और वो थर्ड फोर्थ डेसिमल प्लेसेस तक मेजर करता है। का मतलब है कि ये इंस्ट्रूमेंट थोड़ा ज़्यादा सेंसिटिव है, हल्का सा भी कुछ करेंगे तो भाई वो मेजर कर लेता है। तो बोलते हैं कि लिमिट्स या कितना डेसिमल प्लेसेस तक कोई ज़्यादा मेजर करता हो, अगर ज़्यादा डेसिमल प्लेसेस है तो हम लोग उसको बोलते हैं दिस इज मोर प्रिसाइज, एकदम बारीकी सा सेंसिटिव इसका मतलब समझिए। तो ये हो जाएगा मोर प्रिसाइज है, ये क्या है, मोर प्रिसाइज है, ये ऐसे है ना, दिख रहा होगा देखिए। तो बस हो गया, अब समझ में आ गया, जो क्लोज वो मोर एक्यूरेट, जो आंसर दूर हो कहीं भी उससे मतलब नहीं है, लेकिन क्या है कि ज्यादा डेसिमल प्लेसेस तक अगर मेजर करता हो तो मोर प्रिसाइज। अब देखिए यहाँ व्हाट इज एक्यूरेसी, डेफिनेशन भी चेक कर लेते हैं क्या है। It refers to the closeness of a measurement, closeness of a measurement to the true value of the physical quantity. Exact value को हम लोग ट्रू वैल्यू भी कहते हैं। अच्छा, precision, it refers to the resolution, और रिजोल्यूशन मतलब limit to which the quantity is measured, कितना लिमिट तक हम लोग, मतलब क्या वही डेसिमल प्लेसेस तक हम लोग मेजर कर रहे हैं। ज्यादा डेसिमल प्लेसेस होगा तो उसका रिजोल्यूशन बोलते हैं, ज्यादा कम तो बोलेंगे रिजोल्यूशन कम। तो ये हो गया।
एक्यूरेसी एंड प्रिसिशन। अच्छा, अब जो टॉपिक है बहुत प्यारा सा टॉपिक है बच्चों, गजब। ये पूरा क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ फिजिक्स में ना ये पर्टिकुलरली एक ऐसा डेफिनेशन है significant Figures का <laughs> जो कि थोड़ा सा यूनिक है, हट करके। पहले थोड़ा मस्ती करता हूँ फिर बाद में पढ़ाता हूँ। पहले डेफिनेशन से थोड़ा मस्ती करते हैं। देखिए जरा क्या, what is significant figure? These are those digit, वैसा डिजिट है in a measured quantity about which we have confidence in our measurement. <laughs> यानी कि जब आप कोई चीज को मेजर कर रहे हो ना तो आपके पास कॉन्फिडेंस है कि नहीं मेजरमेंट में, वो इंपॉर्टेंट है। <laughs> बच्चे जो बोल रहा हूँ थोड़ा अलग तरह से बोल रहा हूँ, ठीक, रियलिटी में बताऊंगा, लेकिन अब सोचो जरा डेफिनेशन क्या बताए, आपको कॉन्फिडेंस है क्या? तो जब आप मान लीजिए दस पंद्रह लड़के हैं ना क्लास में, चलिए स्टूडेंट है, मेजर करे सब, तो मैं पूछूंगा कॉन्फिडेंस है आपको? है, ठीक है, तो सिग्निफिकेंट फिगर, ठीक। बोले सर थोड़ा कॉन्फिडेंस कम है, कम कॉन्फिडेंस है, <laughs> इस सिग्निफिकेंट फिगर पढ़ने बेकार है। तो इसको पढ़ने के लिए पहले डिटरमाइन करिए, कमेंट सेक्शन में लिखिए कि डू यू हैव कॉन्फिडेंस। आप कहीं लिखोगे नहीं सर मेरे पास कॉन्फिडेंस नहीं है, तो लेक्चर देखने की जरूरत <laughs> नहीं है, इसको पढ़ने की जरूरत। फिजिक्स भी हाथ से जाएगा और केमिस्ट्री भी जाएगा थोड़ा सा। इसका मतलब वी मस्ट हैव क्या, confidence to study this topic. मेरे पास तो कॉन्फिडेंस है भाई, मैं तो मस्ती करके पढ़ने वाला हूँ। देख लीजिए आप अपना अपना सब देखिए। चलिए हाँ शुरू करते हैं। अब फिजिक्स पढ़ते हैं बच्चों, क्या कहना चाहता है ये कि ऐसा डिजिट होता है जब कोई हम मेजर करके लाते हैं। जैसे मैं आपको ये बताता हूँ उदाहरण से, है ना, अंग्रेजी सब समझ में नहीं आता है, ये सब देखते हैं। कोई हमने मेजर किया 7.64 केजी मेजर किया। अब इसमें क्या होता है कि मान लीजिए कि बोले दस स्टूडेंट अगर क्लास में है, अब बोले कि एग्जैक्ट इसको मेजर करो कि कितना कितना है, टीचर को पता है 7.64। आपको नहीं लगता थोड़ा सा फील करके देखिए, थोड़ा सा फिजिक्स बोलते हैं, थोड़ा सा दिखे तो थोड़ा फीलिंग आएगा। 7.64, बहुत सारे बच्चे क्या करेंगे, सर मेरा 7.63 आ रहा है, 7.62 आ रहा है, कोई बोलेंगे सर मेरा 6.7 आ रहा है सर, किसी का ज्यादा किसी का कम ऐसे। लेकिन एग्जैक्ट अगर 7.6 जो मेन है एक डेसिमल प्लेसेस तक, तो उतना तो करीब करीब सबका ही आएगा, थोड़ा थोड़ा ही ना गलती होने का चांसेस है। तो वो गलती होगा कहां पर, यहां पर। कहां पर गलती होने का चांसेस है, यहां पर। यानी हम ऐसा कह सकते हैं कि ये वाला जो डिजिट है ना, ये एक ऐसा डिजिट है जो अनसर्टेन है। क्या ये अनसर्टेन? भाई किसी का कुछ भी आ सकता है, क्योंकि मेजर उसका जो वजन है वो 7.6 है, second decimal places, third decimal places, तो भैया गलती थोड़ा मोड़ा होता ही है। तो बोलेंगे ये हो गया अनसर्टेन, लेकिन ये जो है ना, ये वी हैव वी हैव कॉन्फिडेंस कि भाई इतना तो आएगा ही आएगा। कोई बोलेगा नहीं नहीं मेरा 7.5 ही आएगा, तो, तो लिंक ही से ही बाहर है <laughs> उसको तो फिर आप कुछ भी मेजर कर रहे हो तो उसका तो कोई मतलब नहीं है। तो ये दोनों डिजिट में हो गया कॉन्फिडेंस, ये हो गया अनसर्टेन। तो बोलेंगे हाउ मेनी सिग्निफिकेंट फिगर कितना होगा, यह है नॉन जीरो डिजिट, यह है नॉन जीरो डिजिट, ये दोनों के बीच में तीन गो जीरो आ रहा है, तो ये सारे जीरोस क्या हो जाएंगे, सिग्निफिकेंट। टिक लगाने का मतलब ये, तो total number of significant figures कितना होगा, तो तीन दो पांच सिग्निफिकेंट फिगर। चलिए ऐसे भी लिख देता हूं किसी तरह से। नेक्स्ट, यहाँ डेसिमल था, यहाँ डेसिमल नहीं है, कोई बात नहीं, लेकिन ये दोनों नॉन जीरो डिजिट है, उसके बीच में ये वाला जीरोस जो है ना फंस रहा है, कोई बात नहीं, तो सारे क्या हो जाएगा, सिग्निफिकेंट। तो टोटल कितना आ गया, तीन दो पांच दो, कितना हो जाएगा, सात सिग्निफिकेंट फिगर। ये हो गया सेवन सिग्निफिकेंट फिगर। ये डॉट वोट लगा रहा हूँ, ऐसा कुछ है नहीं कि वो डेसिमल है, नहीं नहीं नहीं, ऐसे ही समझाने के लगा रहा हूँ बच्चों कि ये जो है ना, ये दोनों क्या है, नॉन जीरो डिजिट है, तो उसके बीच में वाले जो जीरो है वो सिग्निफिकेंट होता है। ये rule number third, if the number is less than one, less than one का मतलब zero point zero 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 कुछ भी हो सकता है। तो अगर नंबर लेस देन वन हुआ, जैसे उदाहरण के तौर पे zero point zero zero two three, zero point zero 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 two zero ऐसा कुछ है, ठीक है, तो क्या कहता है कि the zeros on the right of the decimal point, decimal point मेरा ये है, इसके राइट साइड वाला जो जीरो है, डेसिमल पॉइंट मेरा ये है, इसके राइट साइड वाला जो जीरो है, तो बोलता है कि the zeros on the right of the decimal point but to the left of the, अच्छा, but to the left of the first non zero digit. Non zero digit कौन है भाई, तो हम देखें देखें डेसिमल पॉइंट के राइट साइड वाला जीरो देखें, उसके बाद गए फर्स्ट नॉन जीरो डिजिट कौन है, ये this is the first non zero digit, उसके लेफ्ट, मतलब कि इसी के बारे में बात हो रहा है। मैं इतना डिटेल्स इसलिए बता रहा हूं ना, होता क्या है, जैसे ना जब भी आप लोग को पढ़ाते रहता हूं ना तो मैं समझ जाता हूं कि मैं भी क्लास इलेवेंथ में हूं और उसके बाद क्या दिमाग में हलचल हो रहा है, तो उस तरह से पता चलता है कि भाई ये जो है ना, to the right of decimal point, to the left of non zero, एगो तो चार बार नॉन जीरो बोलता है तो यही समझने में लगता है कि भाई नॉन जीरो का मतलब होता है नंबर वन टू थ्री फोर फाइव, <laughs> सीधे बोले नंबर तो नहीं, कंफ्यूजन होता है। तो नॉन जीरो डिजिट के लेफ्ट साइड वाला जो है, ये डिजिट्स क्या होते हैं, आर नॉट सिग्निफिकेंट. इसका मतलब ये जो दिख रहा है ये सिग्निफिकेंट नहीं होते हैं, एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड। क्योंकि इसका अब देखो ऐसे, इसका मतलब भी तो कुछ नहीं, जीरो पॉइंट जीरो जीरो जो मेनली है वो ये। यहाँ पर भी देखो डेसिमल के राइट साइड वाले जीरोस, लेकिन जो फर्स्ट डिजिट हो उसके लेफ्ट साइड में ये सब सिग्निफिकेंट नहीं होते हैं। और डेसिमल के जो पहले लगा वो तो नहीं होगा जीरो पॉइंट जीरो जीरो। लेकिन बच्चों अगर यहाँ वन हो जाता ना, वन जीरो जीरो ऐसे कर करके, तो, तो फिर ये सारे सिग्निफिकेंट हो जाते हैं। कैसे? क्योंकि पता है कि दो नॉन जीरो डिजिट फंसता, उसके बीच में जीरो ये आ रहा था, तो वो एक अलग है, एक एक रूल करके समझते जाते हैं। तो इसका मतलब यहां पर कितना सिग्निफिकेंट फिगर हो जाएगा, ओनली ये, तो ये हो जाएगा फोर सिग्निफिकेंट फिगर। यहां पर कितना हो जाएगा, तो टू से काउंटिंग स्टार्ट होगा, ये जीरो का तो इनवैलिड है, तो यहां से काउंटिंग चलेगा इधर, ये जीरो जो है फंस रहा है दो नॉन जीरो के बीच में, तो सिग्निफिकेंट, तो दो तीन पांच छह कितना हो जाएगा, छह सिग्निफिकेंट फिगर।
चलेगा। तो रूल नंबर थ्री, रूल नंबर फोर पे आते हैं, द टर्मिनल और ट्रेलिंग जीरोस। टर्मिनल का मतलब एंडिंग, मतलब कि फाइनल, और ट्रेलिंग मतलब जो लास्ट में पीछे पीछे ट्रेल कर रहा हो पीछे। तो द टर्मिनल मतलब कि फाइनल, मतलब कि एंड, मतलब कि लास्ट, और ट्रेलिंग जीरोस पीछे जो लग रहा हो in a number without a decimal point are not significant. जो नंबर जीरो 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 लगे डेसिमल पॉइंट नहीं होना चाहिए, तो इसमें भी डेसिमल पॉइंट नहीं है, लास्ट में देखो ना ट्रेलिंग जीरोस, इसमें भी डेसिमल पॉइंट नहीं है, लास्ट में ट्रेलिंग जीरोस है। ये सब नंबर्स क्या होते हैं, दे आर नॉट सिग्निफिकेंट, ये सिग्निफिकेंट नहीं होते, ये सिग्निफिकेंट नहीं होते। तो बोलेंगे इसमें कितना significant Figures है, तो सिर्फ ये वाला कितना आ जाएगा थ्री, यानी कि थ्री सिग्निफिकेंट फिगर। यहां पर देखिए कितना है, तो ये सिग्निफिकेंट फिगर होंगे तो तीन तीन छह, सिक्स सिग्निफिकेंट फिगर। एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड आप सिर्फ समझते चले जाओ कि जो रूल है वो कहता क्या है और हम लोग उसको निकालते कैसे। The trailing zeros in a number, फिर से आया trailing zeros in a number, लेकिन अब डेसिमल पॉइंट होगा, with a decimal point are significant. Are क्या होता है, सिग्निफिकेंट। देखिए ये वाला नंबर था, अगर डेसिमल पॉइंट नहीं लगे ना तो उस जीरो का कोई वैल्यू नहीं है, लेकिन अगर डेसिमल पॉइंट लगा हुआ ना तो उसका वैल्यू होता है। इसका मतलब है कि जैसे 3.500 का मतलब होता है डेसिमल लगने का मतलब कि भाई फोर्थ डेसिमल कौन सा, ये थर्ड डेसिमल प्लेसेस तक कोई इंस्ट्रूमेंट मेजर करके लाया है कि जीरो जीरो, तो उसका कोई सिग्निफिकेंट वैल्यू है, पता है वो इंस्ट्रूमेंट बहुत सेंसिटिव है, इतना दूर तक मेजर कर रहा है। ये और भी खतरनाक इंस्ट्रूमेंट है यहां तक, तो हम लोग कैसे बोलेंगे <coughs> सॉरी 3.500 क्या बच्चों, 3.500, तो डेसिमल के बाद वाले जो जीरोस होते हैं सिग्निफिकेंट होते हैं, यानी कि एक दो तीन टोटल हो गया चार सिग्निफिकेंट फिगर। अब यहां पर देखते हैं कि डेसिमल पॉइंट के राइट साइड में जो जीरोस हो, लेकिन पहला जो नॉन जीरो डिजिट उसके पहले ये सब सिग्निफिकेंट नहीं होता, कोई मतलब नहीं बनता इस सबका, ये भी कोई मतलब नहीं बना। लेकिन डेसिमल पॉइंट लगा हुआ है तो उसका जो ट्रेलिंग जीरोस होता है उसका मतलब होता है, तो इससे देख लो पता चल जाता है डायरेक्ट, यानी कितना हो जाएगा एक दो तीन, तो तीन दो पांच Significant Figures. चेहरा क्या देखते हो, सही है। चले हम लोग दिल में उतर कर देखो ना। अच्छा एक चीज, ten to the power minus seven बच्चों मान लीजिए कोई ऐसे नंबर्स लिखा हुआ है, लिखा हुआ ऐसा कोई नंबर्स, याद है पिछला लेक्चर में पढ़ाए थे आप लोग को ऑर्डर ऑफ मैग्नीट्यूड और ऑर्डर, ये पूरा जो नंबर है इसमें से मैं बोलूंगा कि ऑर्डर क्या है। मैं ना ऐसा करता हूं, यहां लिख देता हूं ऐसा कुछ, लेट इट बी।
Ten to power minus seven है। मैं बोलूँ कि इस नंबर में व्हाट इज ऑर्डर, मैंने बताया था उसमें ऑर्डर ऑफ मैग्नीट्यूड मैंने बोल दिया था, लेकिन शायद लिखा नहीं था, लेकिन कोई बात नहीं है ना, इसमें लिख लेते हैं, मैंने बोला था। लेकिन ये जो नंबर है ना ten to power minus seven, तो भाई इसमें ऑर्डर क्या है, तो ये पूरा जो नंबर है ना उसको ऑर्डर बोलते हैं कि ten to power minus seven order का ये है। जैसे मान लीजिए यहाँ पर वन पॉइंट सिक्स इंटू ऐसा कुछ, what is the order in this number, तो ten to power minus seven. What is order of magnitude, तो भैया ये टेन के जो पावर होता है, पावर ऑफ टेन कहलाता है, पावर ऑफ टेन, जिसको कि क्या हो जाएगा माइनस सेवन हो जाएगा मेरा ऑर्डर ऑफ मैग्नीट्यूड। पिछला लेक्चर में बताए थे पावर ऑफ टेन मेथड, और मैंने बोल भी दिया था, लेकिन लिखा था सिर्फ ऑर्डर, तो चलिए यहां पर नोट डाउन कर लेते हैं, तो समझ में आया। ये इसके अंदर देखिए जरा, the powers of ten are not counted as significant figures, उसको काउंट हम लोग बच्चों नहीं करते हैं। साइंटिफिक नोटेशन में या किसी तरह से ये लिखा हुआ है, तो 1.4 point four into ten to power minus seven ये आ गया, यानी orders of a number are not significant, ये काउंट नहीं करते हैं, तो इसमें कितना हो जाएगा टू, वन पॉइंट फोर ही, तो टू सिग्निफिकेंट फिगर इस नंबर का होगा। यहां देख लीजिए जरा, टेन के पावर माइनस नाइनटीन ऑर्डर है, order are orders of a number are not significant, तो ये हो जाएगा कितना तीन एक चार, यानी कि फोर सिग्निफिकेंट फिगर। ये सब रूल्स है बच्चों जिसको कि फॉलो करना है और बनाना है कि कैसे नंबर्स को हम लोग निकालते हैं। तो रूल सिक्स नंबर तक समझ में आ गया, रूल सेवन चलते हैं जरा। रूल सेवन ये क्या है, change in units of measurement of a quantity. कोई क्वांटिटी मेरे पास है, हमने लेंथ है किसी चीज का मेजर करके लाया है 594 मीटर। अब इतना मीटर लाए हैं, इसको अगर हम लोग सेंटीमीटर में बदल लें, यूनिट चेंज करते हैं, इसको मिलीमीटर में, इसको किलोमीटर में, इसको नैनोमीटर में। इसीलिए यूनिट्स जो है ना शुरुआती में पढ़ना चाहिए। अक्सर बच्चों लोग स्किप कर देते हैं, डायमेंशन से स्टार्ट हो जाते हैं, और वो इतना घातक होता है पूरा फिजिक्स के लिए, पूरा फिजिक्स के लिए छोड़िए इलेवन ट्वेल्व, पूरे फिजिक्स के लिए इतना घातक होता है कि छोटा छोटा जगह न्यूमेरिकल्स में कन्वर्जन में प्रॉब्लम फंस जाते हैं, बस हो गया, वो गड़बड़ी हो जाता है। इसलिए पढ़ना है तो अच्छे तरीके से शुरू से सब कुछ पढ़ते चले जाइए, कभी कोई दिक्कत नहीं होगा। देखिए मीटर को सेंटीमीटर, मिलीमीटर, किलोमीटर, नैनोमीटर में सब चीज़ में हम जरा कन्वर्ट करते हैं। याद आ रहा है ये वाला चीज़? देखिए मैंने लिख करके रख दिया, इसको पहचानते हैं, रिश्ते में हमारा कोई लगता है ये <laughs> क्या लगता है कि मिली सेंटी डेसीमीटर डेका हेक्टो किलो, ये सब गजब था। ये सेंटर लाइन था, यहाँ से ऊपर जाते हैं तो टेन मल्टीप्लाई करते हैं, नीचे जाते हैं अगर ऊपर से तो हम टेन डिवाइड करते चले जाते हैं। मीटर को सेंटीमीटर में बदलेंगे तो क्या आ जाएगा 594, और वन मीटर इक्वल टू 100 सेंटीमीटर, तो इतना सेंटीमीटर। <clears throat> जरा बदलते हैं पहले नंबर, मीटर को मिलीमीटर में, मीटर को मिलीमीटर में तो ten into ten into ten यानी कि थाउजेंड, यानी कि five nine four ten into ten into ten मिलीमीटर। फिर मीटर को किलोमीटर में, यहाँ देखिए मीटर को किलोमीटर नीचे जा रहा है तो टेन इंटू टेन इंटू, लेकिन क्या है डिवाइड होते चला जाएगा। तो हम क्या बोले 594 कितना बार ten into ten into ten divide कर दिया, आंसर आ गया किलोमीटर में। तो इसको सॉल्व अगर करें 594 into ten to the power minus three kilometre, कितना आ जाएगा 594 into ten to the power minus three, क्योंकि ये तीन है ऊपर जाकर के माइनस थ्री। नैनोमीटर में क्वेश्चन भी कराए थे कि five nine two, five ninety four metre, तो हम लोग क्या बोले कि एक नैनोमीटर में याद है कितना होता है नौ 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 नौ, मतलब नौ मतलब नौ, तो एक मीटर इधर लिखेंगे तो ये इधर चला जाएगा बटे नाइन, तो ten to the power nine metre आ जाएगा। टेन टू the power nine कितना नैनोमीटर आ गया। तो जहां पर मीटर है नैनोमीटर लिखना होता है ten to the power nine multiply करते हैं five ninety four into ten to the power कितना आ गया नाइन नैनोमीटर। अब देखते हैं जरा कि क्या क्या है इसमें, कितना सिग्निफिकेंट फिगर है, थ्री सिग्निफिकेंट फिगर, तीन डायरेक्ट डिजिट। इसमें यदि याद रखिए अब जो रूल्स पढ़े उस रूल्स को लगाते हैं। ये जो ट्रेलिंग जीरोस होता है नंबर्स में जिसमें डेसिमल ना हो तो नहीं होता है, तो यानी इसमें थ्री सिग्निफिकेंट फिगर है। ये देखिए जरा ट्रेलिंग जीरोस बिना डेसिमल पॉइंट का नॉट सिग्निफिकेंट कितना हो गया three significant figures, three significant figure. ये वाला क्या है 594 इंटू टेन टू पावर, तो ऑर्डर ऑफ नंबर जो है नॉट सिग्निफिकेंट होता है, तो भाई इसका भी हो गया कितना थ्री सिग्निफिकेंट फिगर। ये क्या है order of a number are not significant, फिर से तीन यानी कि तीन सिग्निफिकेंट फिगर। तो यहां से हमको कुछ समझ में आया और हम एक रूल बना लेंगे। क्या रूल बना लेंगे कि क्या रूल बनाएंगे कि जब कोई एक नंबर्स का जो भी यूनिट हो दूसरे units में जब हम कन्वर्ट करते हैं तो देखो यहाँ थ्री सिग्निफिकेंट फिगर है ना, तो सारे में थ्री सिग्निफिकेंट फिगर्स ही रहता है। यानी रूल क्या बन जाएगा मेरा, change in units of measurement of a quantity does not change the number of significant figures. तो बड़ा इंपॉर्टेंट चीज हो गया, एग्जाम्पल के तहत हम लोग समझ लिए। किसी भी चीज को ये कन्वर्ट कर दे, ये सारे क्वेश्चंस बच्चों एग्जामिनेशन में आते हैं तो समझ में आना चाहिए हमको। Next, an exact number which is not a measured value. एक एग्जैक्ट नंबर उठाते हैं जो कि मेजर करने के बाद नहीं आया, लेकिन वो एक नंबर है। <laughs> बोलोगे सर क्या बोल रहे हो सर, <laughs> कुछ समझ में नहीं आ रहा है। अब चाहे तो लिख दे, लेकिन थोड़ा सा आपको भी तो थोड़ा कंफ्यूज करना चाहिए है कि नहीं। हमको तो कंफ्यूजन हुआ था तो हम थोड़ा मोड़ा कंफ्यूज करेंगे। क्या बोले, एग्जैक्ट नंबर है लेकिन मेजर करके नहीं आया है, ऐसा उदाहरण क्या हो सकता है भाई? मेजर करके नहीं आया हो नंबर और एग्जैक्ट नंबर हो, <laughs> उटपुटांग जैसा लिखा हुआ है ना। हाँ, थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा है। जैसे एक उदाहरण ले ले, रेडियस हो जाता है डायमीटर बटे two, D equal to two R, tenth में भी पढ़ करके आए हैं, यानी कि सही है। <laughs> तो इसमें देखोगे कि भाई ये जो है ना कैसा है, ये फॉर्मूला के अंदर आया हुआ, रेडियस इक्वल टू डी बटे टू, भाई ये फॉर्मूला होता है जो ये नंबर टू आया हुआ है। क्या ये मेजर कर करके लाए हैं टू वहां पर? नहीं, फॉर्मूला है, हमने डेराइव ऑलरेडी कर लिया, सब कैसे है, प्रूफ वगैरह सब। तो इसी को हम लोग कहते हैं this is an exact number and it is not a measured value, it is, देखिए जहां जहां हमको कंफ्यूजन हुआ था ना वहां हम थोड़ा थोड़ा कंफ्यूज करेंगे, ठीक है, ये मेरा फर्ज है <laughs> मैं अपना फर्ज निभा रहा हूं। It is not a measured value. तो अच्छा, और दूसरा कोई उदाहरण, सरकमफ्रेंस लेट it be जैसे होता है टू पाई आर, तो फिर से ये वाला जो है क्या हो जाएगा, यही हो जाएगा, ये फॉर्मूला के अंदर आता है टू। और कोई नंबर ले लीजिए, लेट it be पाई, तो पाई का नंबर पता है three point one four twenty two by seven ना, उसको भागा जब दोगे तो three point one four dot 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 बहुत सारा डिजिट्स आते चला जाता है। तो हम क्या कह रहे हैं कि भाई जब भी कोई ऐसा एग्जैक्ट नंबर आता है जो मेजर्ड वैल्यू नहीं है, मेजर करके हमने लाया नहीं है, तो इसके जगह पर हम क्या लिख सकते हैं, ऐसे भी तो लिख सकते हैं डी बटे टू, और देखिए क्या लिख सकते हैं, और डी बटे टू पॉइंट जीरो लिख लेते हैं, और डी बटे two point zero zero zero, और डी बटे two point zero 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 zero, ऐसा कुछ भी तो हम लिख सकते हैं। इस टू के जगह पर हम ये भी लिख सकते हैं, ये भी लिख सकते हैं, ये भी लिख सकते हैं। मान लो आप फॉर्मूला जब आप कैलकुलेट कर रहे हो रेडियस और डायमीटर बटे टू, तो two point zero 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 लिखे हुए, क्या फर्क पड़ता है, आंसर तो मेरा वही आएगा, इसका तो कोई मतलब नहीं हुआ, आएगा ना। तो ये कहने का क्या मतलब भाई, ये जो नंबर है ना उसको चाहे ऐसे लिखो, चाहे ऐसे, चाहे ऐसे, कुछ भी लिख सकते हैं। तो हाउ मेनी सिग्निफिकेंट फिगर, यहाँ पर वन सिग्निफिकेंट फिगर है, यहाँ पर टू सिग्निफिकेंट फिगर हो जाता है, यहाँ पर कितना है तो तीन एक चार सिग्निफिकेंट फिगर है, यहाँ पर चार एक यहाँ पांच सिग्निफिकेंट फिगर है। तो भाई इस नंबर का how many significant figures possible, so we will say that this numbers have infinite significant figures, क्योंकि हम यहाँ तो मरते दम तक लिख सकते हैं टू पॉइंट जीरो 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 सत्तर साल तक, उसके बाद लिखते रहो, फिर टू पॉइंट जीरो जीरो अस्सी साल तक, टू पॉइंट जीरो जीरो पंद्रह साल तक, यार लिखते रह सकते हैं। तो इट हैज इनफाइनाइट, क्या बोल देंगे, significant figure, it has infinite significant figures. तो ये चीज हो गया, has infinite number of significant figure. Pi का भी three point one four dot dot dot, भाई बहुत सारा नंबर चलते चला जा रहा है। पाई क्या है, एग्जैक्ट एक नंबर है जो डेराइव करके ना, वो है एक नंबर, लेकिन उसका significant Figures कितना है, तो भाई नॉन स्टॉप है, तो इनफाइनाइट हो गया। तो ऐसे हो गया आठ। अब देखिए जो हम पढ़े उसका सवाल बेस्ड है यहां पर था, how many significant figures are there in the measured values, बताइए कि क्या है, बताइए। एक आप ऐसे क्वेश्चन पे ट्रीट करिए जरा, है ना, इसको नोट डाउन करके कॉपी में देखिए, और उसके बाद जब मैं सॉल्यूशन अभी बताऊंगा तो चेक करके बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि सर ये वाला जो है सिक्स में मेरा चार सही हुआ, पांच सही हुआ, नहीं सर मेरा सिक्स में सिक्स।
ठीक, नोट डाउन कर लीजिए, मैं स्टार्ट करता हूं। ये क्या है, कहीं कोई अथी कुछ नहीं है, तो सारे सिग्निफिकेंट यानी कि तीन दो पांच सिग्निफिकेंट फिगर, ऐसे फिर लिख देता हूं पांच significant Figres. फिर यहां पर क्या है कि डेसिमल भी लगा हुआ है और दो नॉन जीरो डिजिट के बीच में जीरो फंस रहा है, तो भाई ये सारे सिग्निफिकेंट है, यानी कि तीन दो पाँच ये कितना हो जाएगा, छः सिग्निफिकेंट फिगर। नेक्स्ट, डेसिमल के बाद और पहला नॉन जीरो के पहले तो ये सारे नॉन सिग्निफिकेंट होता है, यानी कि सिर्फ इतने सिग्निफिकेंट फिगर होगा, कितना, चार सिग्निफिकेंट फिगर। सही आ रहा है क्या आप लोग का भी? और कोई नंबर है ट्रेलिंग जीरोस पीछे हो भैया तो उसका कोई मतलब नहीं है, हेंस थ्री सिग्निफिकेंट फिगर। यहां पर डेसिमल लग करके ट्रेलिंग जीरोस हो तो इसका सिग्निफिकेंस होता है, यानी कितना आ जाएगा, दो दो चार दो छः, छः सिग्निफिकेंट फिगर। कोई नंबर्स दिखाई दे रहा हो जिसमें कि टेन के पावर हो, यानी orders are not significant, hence इसमें भी तीन सिग्निफिकेंट फिगर हो जाएगा जो सामने वाला मेरे पास नंबर है। सही है, तो छह में छह कितने लोग को आया है, सब लोग का आया होगा मेरे ख्याल से। Rounding ऑफ नंबर्स पढ़ते हैं और उसमें रूल्स क्या फॉलो करते हैं। Rounding ऑफ नंबर्स जैसे कभी होता है कि जैसे क्या यहाँ पर लेट इट बी 5.34 है, मैं इसको बोलता हूं कि आप राउंड ऑफ करो टू significant Figures तक, तो दो मतलब यहीं तक आप राउंड ऑफ करो, तो इसका मतलब इस फोर को उड़ाओ और ये पूरा नंबर से 5.3 तक ही कट ऑफ कर लो, थ्री तक कट ऑफ कर लो, इधर चार को फेंक दो बाहर। <laughs> तो बताओ कि क्या, तो जब उड़ाया जाता है कैसे उड़ाते हैं वो सीखना है। तो दिस इज एक्चुअली उड़ाओ नंबर्स मेथड। सबसे पहला रूल वन क्या कहता है, थोड़ा इंग्लिश देख लेते हैं बच्चों। If the number line, line होगा, ये प्रिंटिंग मिस्टेक है, ये लाइन नहीं होगा, लाइंग होता है। क्या होता है ये वाला, lying. If the numbers lying, L Y I N G, मतलब नंबर्स लाइक कर रहा हो। If the number lying to the right of cut off digit is less than five then the cut off digit is unchanged. इसका मतलब क्या हुआ कि 5.34 है, टू significant Figures तक हमको राउंड ऑफ करना है, यानी कि यहीं तक। तो समझिए कि यहां से हमको क्या करना है, कट ऑफ कर लेना है। लाइन स्वीप समझना बहुत जरूरी है, वरना क्या होता है ना, मैं तो इसको सॉल्व कर दूं बच्चों, आप ये रीडिंग दोगे बुक समझे में नहीं आएगा, क्या नंबर कट ऑफ कने कट ऑफ किए थे पता नहीं, दिमाग में नहीं सेट होता है। देखिए, if the number lying to the right of cut off digit, कौन है कट ऑफ डिजिट, तीन, तीन तक हमको कट ऑफ कर लेना है, तो उसके ठीक राइट साइड वाला जो नंबर, ये राइट साइड हो गया। अच्छा, उसको आप चेक करिए कि राइट साइड वाला जो नंबर है कट ऑफ होने के बाद क्या है, वो लेस देन फाइव है क्या, लेस देन फाइव है, तो बोलता है क्या, then the cut off digit, ये है मेरा cut off digit, cut off digit ये वाला, then the cut off digit is unchanged, ये अनचेंज रहेगा। But if it is more than five, अगर ये नंबर जो है मोर देन फाइव होता तो कट ऑफ डिजिट जो है क्या होता, then the cut off digit is increased by one.
थोड़ा मोड़ा आइडिया तो होगा, जैसे नहीं होता कि फाइव पॉइंट ये फाइव पॉइंट थ्री सिक्स है तो बोलते हैं थ्री सिक्स है तो ग्रेटर है, तो इसको हम ग्रेटर कर देते हैं इधर, क्योंकि फाइव से ग्रेटर है, फाइव से कम है तो भैया हटाओ। Three point one, three point two सबको क्या लिख देते हैं, थ्री ये लिख देते हैं। थ्री पॉइंट सिक्स रहता तो बोलते हैं भाई फोर ले लो इसको, जो शॉर्ट ट्रिक्स भी बताते हैं आप लोग कैलकुलेशंस के लिए न्यूमेरिकल्स में, तो वही हिसाब से। तो ये क्या हो जाएगा, यह कट ऑफ डिजिट, उसके बगल देखिए लेस देन फाइव गया तो रिमेन्स अनचेंज, यानी कि फाइव पॉइंट थ्री इसका आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा इसका आंसर बच्चों, फाइव पॉइंट थ्री। मैं ना रेड पेन से लिख देता हूँ, आंसर हो जाएगा फाइव पॉइंट थ्री। अच्छा इसमें देखिए round off six point one five seven nine to four significant figure, four मतलब यहां तक, तो हम बोलेंगे कि भाई ऐसा, तो ये मेरे लिए क्या हो गया, cut off, cut off digit. Cut off digit के राइट साइड चेक करो क्या है, फाइव से ग्रेटर, जब ग्रेटर हो तो उसके पहले वाला डिजिट जो है कट ऑफ जो है उसको इंक्रीज बाय वन, यानी कि आंसर कितना आ जाएगा सिक्स पॉइंट वन फाइव सेवन को क्या कर देंगे एट, या तो इंक्रीज या तो रिमेन्स अनचेंज, डिपेंड करता है फाइव से कम है कि फाइव से ज्यादा है, बस। ये हुआ रूल वन। रूल टू क्या कहता है, रूल टू देखिए क्या है, let one one six point four five one है, इसको राउंड ऑफ करना है to three significant figure. Three significant figure कहां तक होगा, यहां तक। अच्छा एक और नंबर है nine point two seven five four को राउंड ऑफ करना है to three significant figure. Three कहां है भाई, यहां तक, मतलब कि यहीं तक राउंड ऑफ करना है, तो बाकी को क्या कर देना है, उड़ा देना है, है ना। कौवा उड़, भैंस उड़ेगा <laughs> तो वो देखना है भाई भैंस उड़ेगा कि नहीं उड़ेगा, कौवा उड़, है ना, मैना उड़, तोता उड़, भैंस उड़, तो एक चटाका धड़ाक से खेले होंगे बचपन में, तो वही बात है, उड़ाओ कौवा उड़, देखो उड़ता है कि नहीं उड़ता है, और उड़ता है तो कौन सा मेथड से उड़ता है भाई, <laughs> चेक करिए। तो जब ये तीन डिजिट, ये थ्री Significant Figures तक हमको रखना है, बगल वाला डिजिट जो है ना हमको ये वाला क्या कर देना, उड़ा देना है। यहाँ भी ये जो बगल वाला डिजिट है उसको उड़ा देना है। जब उड़ने वाला डिजिट अगर फाइव हो, इसके पहले वाला में क्या था, उड़ने वाला डिजिट कुछ और था, फाइव से लेस या फाइव से ग्रेटर। फाइव से लेस तो वैसे ही रहने देते थे, फाइव से ग्रेटर तो उसके पहले वाला को बढ़ा देते थे। अब क्या है ना, फाइव हो गया, तो जब भी फाइव आ जाए उड़ने वाला डिजिट तो उसके राइट साइड हमेशा चेक किया जाता है कि उसके साइड आप चेक करो कि कुछ नहीं है, कि जीरोज है, कि जीरो के अलावा है। अगर फाइव ही उड़ने वाला होता, बच्चों समझिएगा, बड़ा मस्त है वो चीज बता रहा हूं, देखिए सिक्सटीन पॉइंट फोर है ना, अगर या यहां तक फाइव ही उड़ने वाला होता या sixteen point four five zeros होता मान लीजिए, या सिक्सटीन पॉइंट फाइव, सॉरी कितना है, एक के साथ बता देना तो दिमाग में एकदम सही से इनपुट जाएगा। सिक्सटीन पॉइंट फोर फाइव यहां पर वन ऐसा कुछ है, तीन चीज होता है, उड़ने वाला डिजिट फाइव हो तो हम चेक करते हैं कि उसके राइट साइड का कहानी कैसा है। उसके राइट साइड का कहानी तीन ही चीज हो सकता है, या तो जीरोस हो, या तो कुछ नहीं हो, या तो कुछ और हो। जीरो हो, कुछ नहीं हो, या कुछ और हो। अभी हम पढ़ रहे हैं ये वाला कि कुछ और हो उसके बगल में one two three four five six seven eight nine कुछ भी, ये दोनों हम लोग नेक्स्ट वाला में पढ़ेंगे, नेक्स्ट रूल्स में। उम्मीद समझ में आया होगा। तो फाइव हमको उड़ाना है, उसके बगल वाला डिजिट को चेक करिए क्या है। अगर उसके बगल वाला डिजिट देखिए यहां पर क्या है, if the digit to be dropped is five followed by digits other than zero, zero के अलावा अगर कोई डिजिट हो then the preceding digit is increased by one. यानी कि देखें जीरो के अलावा है क्या, हाँ है, तो भैया ये वाला जो है ना यहाँ पर प्लस वन कर देंगे, आंसर कितना आ जाएगा सिक्सटीन पॉइंट फाइव। अच्छा नेक्स्ट देखिए जरा, उड़ने वाला हो पांच, उसके बगल में क्या है, जीरो के अलावा है क्या, बिल्कुल it is other than zero, other than zero है तो यहाँ जो है उसको हम लोग क्या कर देंगे प्लस वन, यानी कि नाइन पॉइंट टू क्या हो जाएगा, एक डिजिट बढ़ा दीजिए ऐसे करके, तो इंक्रीज बाय वन नाइन पॉइंट टू एट हो जाएगा। अच्छा अगर उड़ने वाला पांच हो उसके बगल में देखते हैं जरा कि कुछ क्या है भाई, तो ये रूल टू हो गया। रूल थ्री में आते हैं, if the digit to be dropped is simply five और फाइव फॉलोड बाय जीरोस, तब क्या करते हैं हमेशा हम लोग ना बच्चों पता है क्या करते हैं, उसके पहले वाला डिजिट चेक करिए कि इवन है या चेक करते हैं कि इफ इट इज ऑड, ये दोनों सेम चीज है, रूल थ्री और रूल फोर। उड़ाते हैं, round off 3.650 and 3.65 to two significant figures. 3.65 को टू तक राउंड ऑफ करना है, इसको भी टू तक राउंड ऑफ करना है। उड़ने वाला डिजिट कौन है भाई, पांच, तो पांच के बगल में या तो जीरो हो या पांच के बगल में कुछ नहीं हो, तो नियम कानून क्या कहता है कि ये डिजिट आप चेक करिए कि इवन है या ऑड। मेरे लिए यहाँ पर क्या है, ये इवन, क्या है यहाँ पर इवन, तो क्या बोला जाता है, then the preceding digit is left unchanged, कुछ नहीं करते हैं जब इवन होता है तो। तो भाई ये इवन है, कुछ नहीं करेंगे, यानी कि आंसर क्या आ जाएगा थ्री पॉइंट सिक्स। ये जहां पांच उड़ने वाला हो, पांच के बगल में या तो जीरो हो या कुछ नहीं हो, तो हम इवन और ऑड पे चले जाते हैं। क्या इवन, कुछ नहीं करेंगे, यानी कि थ्री पॉइंट सिक्स, आराम से। अब फिर सेम चीज यही है, अगर ये वाला ऑड होता तो, तो देखते हैं क्या करते हैं, बढ़ा देंगे एक और, क्या करेंगे, यही तो करते, खाली बढ़ाते ही है। If the digits to be dropped is five or five followed by zero, then the preceding digit is raised by one if it is odd. जैसे थ्री पॉइंट सेवन फाइव जीरो इतना इतना को हम लोग टू significant Figures तक राउंड ऑफ करना है, टू significant Figures तक। उड़ने वाला डिजिट क्या है भाई, पांच, उड़ने वाला डिजिट है पांच, उसके बगल में या तो जीरो हो या कुछ नहीं हो, तो हम चेक करते हैं कि ये क्या है, ऑड है कि इवन। तो बोले भाई ये जो है ना फाइव के पहले वाला डिजिट, ये ऑड, जब ऑड हो बच्चों तो इंक्रीज कर दो वन, तो इसमें क्या करेंगे प्लस वन कर दो, प्लस वन कर दो, आंसर क्या आ जाए थ्री पॉइंट एट, यहाँ भी आंसर क्या आ जाए थ्री पॉइंट एट।
तो ये हो गया रूल फोर, यानी बड़ी आसान है। पहला क्या था कि जो उड़ने वाला डिजिट वो फाइव ही ना हो, तो उसमें चेक करिए फाइव से कम हो तो भैया रहने दीजिए, जैसे फाइव से ज़्यादा हो तो बढ़ा दो। अच्छा उसके बाद, उसके बाद चेक करो कि फाइव है, फाइव के बगल में क्या कोई और नंबर है वन टू थ्री फोर फाइव, तो बढ़ा दो। उसके बाद चेक करो फाइव के बगल में या तो जीरो हो या चुपचाप फाइव हो, तो इवन या ऑड। इवन है तो रहने देते हैं और ऑड है तो इंक्रीज करके इवन कर देते हैं। यानी बड़ा अच्छा, फाइव हो या फाइव के बगल में जीरो अगर हो तो भैया आंसर हमेशा इवन होगा, है तो छोड़ दो, नहीं है तो बढ़ा के इवन कर दो। जैसे यहाँ सेवन ऑड है भैया इवन करो, बढ़ा दो, तो इवन आंसर हमेशा इवन आता है रूल थ्री और रूल फोर में। अगर चैंपियन हो गए हैं तो इसको जरा सॉल्व करके दिखाइए। टोटल कितना क्वेश्चन है? सात क्वेश्चन। समय दे रहा हूं बच्चों, आराम से रोक करके वीडियो और मारिए ट्राई। क्या है? Round off this measured values to three significant figures. पूरे क्वेश्चन जो मैं दे रहा हूं उसको सबको थ्री significant Figures तक हमको क्या करना है, राउंड ऑफ। देखते हैं तीन तक राउंड ऑफ करना है, तीन तक राउंड ऑफ करना है भैया, तीन तक राउंड ऑफ करना है, तीन तक, तीन तक, तीन तक, तीन तक, है ना, हो गया। चलिए तो जैसे ही तीन तक करना है तो बगल देखते हैं, ओ ये तो पांच से कम है, क्योंकि पांच रहता तो फिर कहानी हम कुछ सोचते हैं, पांच से कम है तो कम है तो भैया छोड़ दो, आंसर वही हो जाएगा। उड़ने वाला जो डिजिट है, उड़ने वाला जो डिजिट है पांच से ज्यादा है, ज्यादा है तो बढ़ा दो, तो आंसर आ जाएगा फोर पॉइंट नाइन थ्री। रूल कौन सा रूल से चला गया, ये वाला रूल वन से चला गया। <clears throat> ये देखते हैं तीन डिजिट तक हमको रखना है, इस है ना ये सिग्निफिकेंट फिगर। उड़ने वाला डिजिट क्या है भाई, पांच, पांच तो या तो पांच या पांच के बगल में जीरो अगर होता ना तो, तो सबको इवन ही कर देते हैं। पांच या पांच के बगल में जीरो होता ना सबको इवन ही कर देते हैं, लेकिन नहीं कुछ और है तो कुछ और है भैया, तो प्लस वन, यानी कि ये रूल टू से चला जा रहा है, प्लस वन कर दो क्योंकि कुछ और नंबर है, तो आंसर कितना आ जाए zero point three two plus one यानी कि सेवन। अच्छा यहाँ पर उड़ने वाला डिजिट, ये उड़ने वाला डिजिट, ये उड़ने वाला डिजिट, उड़ने वाला डिजिट पांच या पांच जीरो हो ना तो answer will be even, direct answer will be even. Even हो हम कुछ नहीं करेंगे भैया, अगर ऑड होते ना तो प्लस करके बढ़ा करके हम इवन कर देते हैं। पांच हो, पांच के बगल में जीरो हो या सिर्फ पांच हो तो पहले वाला आंसर सब इवन में रहना चाहिए। इवन है क्या? हाँ इवन है तो कुछ मत करो, ऐसे दिमाग में बैठा लो। यही होता है पता है एक चीज, लेक्चर्स अगर देखा हुआ रहेगा आपका तो वो ट्रिक सीख जाते हो कि कैसे फास्ट करना चीजों को समझ गए। तो हमेशा सजेस्ट करता हूं कि ना पहले आप लेक्चर्स देख लिया करो, इनपुट आ गया, तेज बन गए, ट्रिक भी सब सीख गए, और तब आप बुक्स भी रीडिंग करोगे या बुक्स बनाओगे, कोई भी कुछ भी बना रहे हैं, डीपीपी सॉल्व कर रहे हैं जो आप लोग को प्रोवाइड कराते हैं Physics Linx dot com website पर, भाई सारे चीज बड़ी आसानी से बनेगा, यानी कि फिजिक्स बड़ी आसान हो जाएगा अगर इस रास्ते से चले तो। अगर कोई तिकड़ीम रास्ते लगाते हैं तो थोड़ा सा सफर थोड़ा मुश्किल है, कांटों भरी हो जाती है, फिजिक्स पहाड़ जैसा लगता है जैसे अनिल सर को लगा करता था।
तो आप सोच लो कैसा लगना चाहिए। 69.35 क्या करें, उड़ने वाला डिजिट 5 है क्या, उड़ने वाला डिजिट 5 है तो भैया आंसर विल बी इवन, तो ये 3 है बढ़ा दो, answer will be 69.4, answer even आना चाहिए। उड़ने वाला डिजिट 5 हो या 5 के बगल में 0 हो, answer should be even. Even है क्या ये वाला बगल, नहीं कर दो, तो 69.1 बढ़ा करके कर दिए, कितना आ गया 4। अब क्या है, हम पूरा Rounding ऑफ सीख गए, पूरा सिग्निफिकेंट, प्रिसीशन और वो एक्यूरेसी सारे चीज तो सीख गए। अब आता है कि भाई आपने सब कुछ पढ़ा, अब rules for algebraic operations with significant figures. Significant figures के साथ जो है हम लोग अर्थमेटिक ऑपरेशन करते हैं, यानी एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन। तो एडिशन और सब्ट्रैक्शन एक साथ पढ़ेंगे और मल्टीप्लिकेशन डिवीजन एक साथ पढ़ेंगे। ये बहुत काम का चीज होगा, एक तो जो आपके स्कूल्स वगैरह में आए उसमें और कंपटीशन में भी, क्योंकि चार ऑप्शंस रहता है उसमें टिक करना रहता है, एकदम थोड़ा सा के कारण बारीकी अंतर होगा, सीखते हैं। जब भी कोई नंबर्स को आप एडिशन या सब्ट्रैक्शन कर रहे हो, समझना बहुत जरूरी है बच्चों, इन एडिशन और सब्ट्रैक्शन, जैसे कि 1.2 प्लस 3.45 प्लस 6.789, सारे को हमने जोड़ दिया तो जोड़ करके ये आया, जोड़ करके रख दिए क्योंकि आंसर हमको एक्चुअली बताना है आप लोग को, जोड़े ये आंसर आ गया 11.439। 12.63 माइनस 10.2 किए, सब्ट्रैक्ट करके 2.43 आया, आ गया। बोलेगा व्हाट इज द आंसर, चार ऑप्शन दे दिया, स्वाभाविक ये तीनों को जोड़ करके क्या आएगा, यही आएगा ना। तो मान लीजिए ये आंसर मैं दे दिया आपको 11.439, आप तो मार दोगे टिक, बोलोगे यार पढ़े पढ़े तो यही है, जोड़ने के बाद यही आता है, मार दोगे टिक, गलत हो गया। <laughs> बोलोगे आए आज तक तो बचपन से यही पढ़े थे भाई कि जिसको जोड़ना है जोड़ कर करके यही तो सिखाया गया, यही है significant Figures रिगार्डिंग। तो थोड़ा सा मतलब सचेत रहना है। अब जैसे ये दोनों है, सब्ट्रैक्ट करके क्या आएगा 2.43, बिल्कुल आंसर ये होगा, नहीं गलत। अभी हम चेक करें कि कैसे होगा, तो वही रूल कहता है कि क्या एडिशन और सब्ट्रैक्शन जब आप कर रहे हो नंबर्स का, तो फाइनल रिजल्ट में वो होना चाहिए, should retain as many decimal places as there are in the number with the least decimal places. क्या है, लीस्ट डेसिमल प्लेसेस। इसका मतलब क्या हुआ बच्चों, देखिए जरा, ये जो नंबर है ना, इसमें कितना डेसिमल प्लेसेस है, 1 डेसिमल प्लेस, इसमें 2 डेसिमल प्लेसेस, इसमें कितना है 3 डेसिमल प्लेसेस। तो ये तीनों में सबसे कम किसमें है, तो सबसे कम किसमें है 1.2 में। यहां पर है least decimal place, least decimal place कितना है, ओनली 1। तो आंसर में भी सिर्फ 1 डेसिमल प्लेस ही आना चाहिए, जो सबसे मिनिमम अगर हो वही मेरे आंसर में क्या होना चाहिए, रिफ्लेक्ट होना चाहिए। जैसे होता है ना कि मान लीजिए कोई तीन इंसान हो, समझिएगा तीन इंसान हो, 1 2 3, और जो फाइनल रिजल्ट जो जिस पर बेस्ड है वो तीनों का बात क्या है मेरा इंक्लूड होना चाहिए।
ठीक है, फाइनल जो कुछ होगा, जैसे बोलते हैं ना कि भाई आप अपना ओपिनियन दीजिए कुछ भी, अच्छा आपका ओपिनियन क्या, अच्छा आपका ओपिनियन क्या, सारी चीज का ओपिनियन आ गया, तो कम से कम मिनिमम एक ऐसा रिजल्ट लागू किया जाए, कोई नियम अगर कानून बनाना हो तो ऐसा हो कि वो सबके सहमति से हो, नहीं तो फिर गड़बड़ हो जाएगा, क्योंकि तीन ही लोग हैं दुनिया में और एगो हम ऐसा कानून बना दिए कि बस इसी का बात मान लिया तो वो दोनों मेरा मार करके मेरा हालत खराब कर देगा। तो ऐसा कुछ करना, कानून बनाना कि तीनों का बात मानना है, ऐसा कैसे होगा? तो बोलते हैं कि देखो ये कहता है डेसिमल के एक प्लेसेस तक, कितना सेंसिटिव है हमको समझ में आता है, ये डेसिमल के दो प्लेसेस तक बातें करता है, ये डेसिमल के तीन प्लेसेस तक बात करता है, ये बहुत बारीकी अध्ययन तक करता है, बहुत अच्छा, और उसके बाद ये अपना राय प्रकट करता है कि मेरा ऐसा है, जोड़ करके आंसर आया ये, तो क्या हम कानून यही बना दे? नहीं, अगर ये बना देंगे तो डेसिमल के तीन प्लेसेस तक बना दिए, यानी कि इसका बात हम मान लिए जो बहुत गहरा अध्ययन करके आता है। भाई तीन डेसिमल प्लेसेस तक, इसको तो बुझा ही नहीं रहा, ये तो दो ही डेसिमल प्लेसेस तक इसका ब्रेन काम करता है, तीसरा तो काम ही नहीं करता है। इस इंसान का तो बस एक ही डेसिमल प्लेस तक काम करता है, बाकी दो तो भैया दुनिया गोल है। तो एज ए सीनियर हम दुनिया में सबसे सर्वश्रेष्ठ अगर हैं तो हम कौन सा कानून बनाएं जो सबका बात आ जाए। सबका बात क्या है? तो बोलते हैं भैया लिस्ट जो है ना कम से कम एक डेसिमल प्लेसेस वाला लिख दो, इससे क्या होगा, ये भी खुश, ये बोलेगा अरे हम तो दो तक बात किए थे, चलो एक ले लिया तो मेरा भी बात सुना तो गया। ये बोला अरे हम तो तीन तक इतना गहन अध्ययन करके बताए थे एकदम बारीकी से डेसिमल प्लेसेस के अंदर तीन तक, एक तक ले लिया गया, चलो मेरा भी बात इंक्लूडेड है। क्या होगा, तीनों खुश, दुनिया सही सलामत चलेगा, है ना। तो ये होता है कि मेजोरिटी विंस। सब चीज़ का इलेक्शन होता है, चाहे आप देखो स्टूडेंट इलेक्शन हो, मॉनिटर हो, ये हो, सब चीज़ क्या है, मेजोरिटी विंस भैया, है ना। सबका बात कम से कम माना जाए, कुछ नहीं भी है लेकिन कोई बात नहीं, माना सबका जाए मेजोरिटी में। तो आंसर क्या आता है, वन डेसिमल प्लेसेस तक होने का मतलब क्या है कि सिर्फ 11.4 तक ही होना चाहिए। तो इतने दूर तक आंसर में हो, इसका मतलब क्या है, इसको उड़ाना, इसको क्या करना है बच्चों, उड़ाना है। तो जिसको उड़ाना हो, चेक, उड़ाना का मतलब क्या, राउंड ऑफ करना है। तो जिसको उड़ाना हो वो चेक करो कि 5 से कम है कि 5 से ज्यादा है। रूल नंबर 1, 5 है उसके बगल में कोई और डिजिट, या 5 है उसके बगल में जीरोस, क्या है भैया, 5 से कम। जब 5 से कम होता है तो चुपचाप जैसे आंसर है ना वैसे लिख दो। ये कौन सा से चला गया, rule 1 round off, rounding off का रूल 1 से चला गया। ठीक, सब्ट्रैक्ट करके लाएं, ये डेसिमल के दो प्लेसेस तक बात करता है, ये एक डेसिमल प्लेसेस तक। भैया ऐसा कुछ करो ना ताकि दोनों का बात बने, वरना मारेगा हमको पकड़ करके, फिर मेरा दिमाग खराब हो जाएगा। तो इसका मिनिमम 1 डेसिमल प्लेसेस तक बात करते हैं, यानी कि यहीं तक बात करेंगे। तो इसको हमको उड़ाना है। उड़ाने वाला नंबर क्या है भैया, 5 से कम या 5 से ज़्यादा? 5 से कम है तो वैसे ही रख दो, 5 से ज़्यादा होता तो बढ़ा देते हैं, 5 से है कम चुपचाप छाप दो, यानी कि 2.4 कौन चीज से आ गया, रूल 1 Rounding off.
के रूल वन से आया है। दिस इज एडिशन या सब्ट्रैक्शन का कॉन्सेप्ट। तो डेसिमल प्लेसेस हम चेक करते हैं मिनिमम। अच्छा, इसमें हमेशा ना जैसे बोलता है ना कि ये भी बोल रहा वो भी बोल रहा वो भी बोल रहा, तो हमेशा मिनिमम क्राइटेरिया ही वैलिड होगा। कम से कम तुम्हारा भी बात आ जाए, कम से कम तुम्हारा भी, कम से कम तुम्हारा भी आ जाए, इसलिए हमेशा लिस्ट वाला उठाते हैं आंसर में, फाइनल जो नियम कानून बने। मैक्सिमम वाला कभी नहीं उठाएंगे, वरना मैक्सिमम वाला उठाएंगे तो वो दोनों पकड़ के हमको मारेगा, हम नहीं चाहते कहीं मारपीट हो। <laughs> तो उस हिसाब से याद रखिए, जब मल्टीप्लीकेशन और डिवीजन कर रहे हो 1.3 इंटू थर्टी सिक्स पॉइंट सेवन टू मल्टीप्लाई किए, आंसर आया 44.064, पूरा पूरा गुना कर लीजिए। तो जब आपका एग्जाम में आए ना कि इसको इसको गुना करना है, तो आप पूरा पूरी अच्छे से गुना करो, एकदम जितना बढ़िया से जानते हो, जितने डिजिट्स तक है सब गुना करो पहले, और तब लिखो कि according to rule answer will be this. ये होता फाइनल। लेकिन ये भी करना जरूरी है, वरना स्टेपिंग में चला जाता है। तो इन मल्टीप्लिकेशन डिवीजन में हम चेक क्या करते हैं, significant Figures को चेक करते हैं बच्चों। क्या करते हैं, significant Figures को चेक करते हैं कि लीस्ट सिग्निफिकेंट फिगर जो है ना नंबर्स में कितना है। The final result should retain as many significant figures, उतना होना चाहिए as there are in the original number with the least significant figure. Addition subtraction में बात करते हैं किसका, लीस्ट डेसिमल प्लेसेस तक का होना चाहिए, और मल्टीप्लिकेशन डिवीजन में लीस्ट significant Figures की बात करते हैं। जैसे कि इसमें कितना है, टू सिग्निफिकेंट फिगर, इसमें कितना है, चार सिग्निफिकेंट फिगर, दोनों में लीस्ट कौन है भाई, टू, तो हमारे आंसर में टू सिग्निफिकेंट फिगर ही होना चाहिए, बस इतने होना चाहिए। इसको क्या करना है, उड़ाना है। उड़ने वाला नंबर चेक करो कि पांच से कम है कि पांच से ज्यादा है, कि पांच है, पांच तो है नहीं, तो रूल टू थ्री फोर तो हम जयबो नहीं करेंगे। पांच से कम, पांच से ज्यादा, पांच से कम तो भैया चुपचाप यही उठा करके छाप देंगे। पांच से कम हो गया, कौन सा चल रहा है, रूल वन Rounding ऑफ। थोड़ा ज्यादा आसान लगा ना, लगना चाहिए बच्चों, लगना चाहिए, मेरे को बड़ी आसान लग रहा है। बोलोगे सर आप इतना साल से पढ़ा रहे हो नहीं यार तब आसान लग रहा है, ठीक ठाक से बता ही दी, उम्मीद है तो आपको भी बहुत आसान लग ही रहा होगा, ऐसा उम्मीद जता रहे हैं। ये देखिए वन वन जीरो वन बटे टेन पॉइंट टू, इसको आप आराम से डिवाइड कर लो, यानी कि जब डिवाइड करने का बारी आए ना तो ऐसे कर लिया करो बच्चों, आराम से कर लिया करना, यानी कि टेन पॉइंट टू है ना, इसको गया तो इंटू टेन यानी कि एक सौ दो भागा ऐसे, फिर आप टेबल पढ़ो, एक बार में गया एक सौ दो तो ये हो गया आठ, ऐसे ऐसे कर करके पूरा डिवाइड करते चले जाओ तो वन आ रहा है, ऐसे करते चले जाओ जहां तक जा रहा है, सारे आंसर्स आ गया। अब क्या बोलता है कि भाई जब multiplication division least significant figure, इसके पास कितना है तो दो एक तीन सिग्निफिकेंट फिगर है, और न्यूमरेटर में कितना है फोर सिग्निफिकेंट फिगर, दोनों में लिस्ट कौन सा है, Four significant figure. Least दोनों में कौन है? तीन, तो मेरा आंसर में तीन ही सिग्निफिकेंट फिगर होना चाहिए, यानी कितना होना चाहिए? मात्र 107, ये तीन ही सिग्निफिकेंट फिगर होना चाहिए। उड़ने वाला नंबर कौन है भाई? बगल वाला। बगल वाला नंबर क्या है? पांच से कम है कि पांच से ज्यादा है? अगर पांच होता तो हम देखते रूल टू थ्री फोर, पांच से क्या है? ज्यादा, पांच से ज्यादा है तो हम इसको बढ़ा देंगे एक, यानी प्लस वन करेंगे तो कितना हो जाएगा? 108। कहां से आया ये? रूल वन से ही आया है, रूल वन Rounding ऑफ। तो ये रहा बच्चों, पता है पूरा डिटेल जो significant Figures और Rounding ऑफ से रिलेटेड है। तो उम्मीद है कि समझ में आ गया होगा। तो ये आप इसको प्रैक्टिस करिए इस पर, और फिर इस पर जो DPP मिलेगा जो कि वेबसाइट से आप डाउनलोड करो, उस DPP के क्वेश्चंस को भी सॉल्व करना है ताकि मन भर प्रैक्टिस हो और अच्छे अच्छे लेवल का भी क्वेश्चन हम उसमें देखेंगे। Thank you.